नाभिक का आकार, नाभिकीय आकृति और नाभिकीय घनत्व, परमाणु द्रव्यमान मात्रक, ये चार पॉइंट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये छोटे छोटे पॉइंट हैं, लेकिन परीक्षाओं में अक्सर एक नंबर में आपसे पूछ लिया जाता है, एक दो नंबर में, तो इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इसको आपको ज़्यादा कुछ मेहनत भी नहीं करना पड़ेगा, ये मतलब आसानी से आपको आ भी जाएगा। बात करते हैं नाभिकीय आकार की। तो <clears throat> अल्फा कणों के प्रकीर्णन में रदरफोर्ड ने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए और उसके आधार पर कई सारा जो है वहाँ पे आ, हम लोगों ने देखा था कि उन्होंने कई निष्कर्ष निकाले थे, ठीक है। उन निष्कर्षों में एक निष्कर्ष ये भी था, हालांकि उन्होंने जो है क्या किया था, एक जगह तो अल्फा कणों का प्रकीर्णन किया था स्वर्ण पत्र पर, इसके अलावा ऐसा नहीं था कि उसके बाद में उन्होंने एक्सपेरिमेंट बंद कर दिया था। बहुत सारे नाभिकों को अलग-अलग तत्वों के परमाणुओं को लेकर कर उन पर जो है न्यूट्रॉनों की बमबारी, अल्फा कणों की बमबारी, मतलब इस तरह से तमाम तरह का प्रकीर्णन करवाया और अलग-अलग कई रिजल्ट निकाले थे। वहीं से हमको ये भी पता चला था कि नाभिक का जो आकार होता है वो 10 के पावर माइनस पंद्रह मीटर की कोटि का होता है, ठीक है ना। और जब <clears throat> ये सब एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो उन्होंने देखा था कि जो मतलब उनका जो आयतन होता है, जो परमाणु का आयतन होता है या नाभिक का आयतन कहें तो जो नाभिक का आयतन होता है वो आयतन आ, हर एक तत्व के परमाणु क्रमांक, परमाणु भार पर निर्भर करता है। मतलब उसमें उसके बीच में उन्होंने एक रिलेशन दिया। उन्होंने कहा कि जो आयतन होता है वो आयतन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, आ, ये आपका परमाणु भार के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी द्रव्यमान संख्या के अनुक्रमानुपाती होता है। ये चीज़ उन्होंने कहा। मतलब बहुत जगहों पर जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया अलग-अलग धातुओं के साथ, अलग-अलग तत्वों के साथ जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट करवाया किया, तो ये करने के बाद उन्होंने एक निष्कर्ष निकाला। ये तो पहले ही अल्फा कणों के प्रकीर्णन में हमको पता चल गया था, लेकिन ये चीज़ जो है कि जो नाभिक का आयतन होता है वो परमाणु या द्रव्यमान संख्या के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी जितने ज़्यादा आयतन होगा, जितने ज़्यादा किसी का द्रव्यमान संख्या होगा उतने ज़्यादा उसका बड़ा आयतन भी होगा। ये रिलेशन डायरेक्टली उन्होंने निकाला था। अब जब अगर ये रिलेशन उन्होंने निकाल दिया था तो यहीं से हम लोग एक रिजल्ट निकाल सकते हैं। कैसे, देखिए यहाँ पे जैसे बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ए, तो आप जानते हो चूंकि ये परमाणु को माना जाता है गोलाकार माना जाता है लगभग, तो यहाँ से हम ये लिख सकते हैं चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ये गोले का आयतन होता है आर क्यूब, और यहाँ पे मैं कह सकता हूँ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ये आपका हो जाएगा या अनुक्रमानुपाती ए क्यूब, ठीक है, सॉरी ए हो जाएगा यहाँ पे, है ना। ये चार बटा तीन pi R cube directly proportional A हो जाएगा। और यहीं से हम क्या कह सकते हैं, यहीं से हम कह सकते हैं कि R cube directly proportional A, या कह सकते हैं कि आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ए के पावर वन बाई थ्री, या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, अगर इस प्रोपोर्शनलिटी को हटा करके इक्वलिटी का चिन्ह लगाते हैं तो यहाँ पे एक कांस्टेंट आता है are not, उसको कह देते हैं ए के पावर वन बाई थ्री, ठीक है। तो इस तरह से ये जो आर है ये नाभिक की त्रिज्या है, आर क्या है, नाभिक की त्रिज्या है, और नाभिक की त्रिज्या हम लोग यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। हालांकि कई प्रयोगों के द्वारा जो है यहाँ पे आर का जो वैल्यू, are not की जो वैल्यू फाइंड आउट की गई वो लगभग हमको प्राप्त हुआ one point two into ten power minus पंद्रह मीटर, ठीक है। वास्तव में देखा जाए तो नाभिकीय त्रिज्या का जो सामान्यतः व्यक्त करने वाली यूनिट होती है, जो मात्रक होता है, वो आपका फर्मी होता है। और फर्मी मतलब ये हो जाएगा, पता है जैसे एंगस्ट्राम होता है ना, एक एंगस्ट्राम बराबर होता है दस के पावर माइनस दस मीटर होता है, है ना। ऐसे ही एक फर्मी बराबर कितना होता है, दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है, ठीक। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं R naught equal to one point two fermi हो जाएगा, ठीक है। ये भी हम बोल सकते हैं, या ऐसे कहें one point two into ten power minus fifteen metre. तो फाइनली जो है हम लोग आर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं इस फॉर्म में भी, R equal to one point two A के पावर वन बाई थ्री फर्मी। एक रिलेशन ये आपको भी मिल जाएगा। अब यहाँ से बस खाली आपको क्या करना है, किसी भी एटम का यदि आपको निकालना है रेडियस, न्यूक्लियस की रेडियस कितनी होगी, परमाणु त्रिज्या कितनी होगी, तो आपको सिंपल क्या करना है, उसका द्रव्यमान संख्या पता होना चाहिए, उठ-, वही उठा करके उसका घनमूल निकाल करके यहाँ रख के गुणा कर दीजिए, आपको वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ अब हम बात करते हैं नाभिकीय आकृति। तो देखो क्या है ना, जैसे अभी हमने एक रिलेशन यहाँ पर जो यूज़ किया उसमें हमने आयतन जो भी लिया है वो ना गोले का लिया है। तो सामान्यतः क्या किया जाता है, नाभिक का आकार गोलाकार माना जाता है, ठीक है, गोलाकार माना जाता है। लेकिन कुछ जगहों पर जो है कुछ परमाणुओं में इसके आकार जो ना, नाभिक का आकार होता है वो अलग भी होता है, क्योंकि जैसे जैसे द्रव्यमान संख्या या परमाणु, अ, इसका ये बढ़ता जाता है उस हिसाब से कुछ आकृति इसकी परिवर्तित होगी, लेकिन वो केवल और केवल दस परसेंट होता है। मतलब कहने का नाभिक के आकार, आ, में जो विचलन होता है वो नियर अबाउट दस परसेंट होता है। इसका ये मतलब हो गया कि सामान्यतः या सामान्य रूप से जब हम गोले का आ, मतलब नाभिक की, नाभिक के आकार की बात करते हैं या नाभिक की आकृति की बात करते हैं कि वो नाभिक कैसा है, गोल है, चपटा है, है ना, किस तरह से है, तो उस स्थिति में हम नाइन्टी परसेंट तक सही अगर हम कहना चाह रहे हैं तो उस स्थिति में हम उसको गोलाकार बोल देते हैं। लेकिन टेन परसेंट अगर हम ज़्यादा बहुत डीपली कोई चीज़ देखना चाहते हैं या कुछ परमाणुओं में जिसका परमाणु भार बहुत ज़्यादा होता है उस स्थिति में वहाँ पे कुछ थोड़ा सा चेंजिंग होती है, लेकिन उतना ज़्यादा हम लोगों के लिए ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो टेन परसेंट नियर अबाउट आपको ध्यान रखना है। नाभिक की घनत्व की अगर हम बात करें तो नाभिक का घनत्व हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, मान लेते हैं कि जैसे हम लोगों ने देखा था कि जो द्रव्यमान संख्या होती है, द्रव्यमान संख्या, जो होती है उसे न्यूक्लियानों की संख्या भी कहते हैं या न्यूक्लियान भी इसे बोलते हैं। यानी इसमें आपका क्या क्या होता है, न्यूट्रॉन प्लस जो है प्रोटॉन होता है और यही आपका बनता है नाभिक, ठीक है। नाभिक में और कुछ ना होकर के इतनी चीज़ें होती हैं, मतलब उसकी जो द्रव्यमान संख्या होती है वो उसको बोलते हैं न्यूक्लियान भी कहते हैं, और उसके अलावा न्यूक्लियान भी कहते हैं, और इसके अलावा इसमें जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है और इसी को हम नाभिक कहते हैं, ठीक। तो इतनी चीज़ें अगर हम समझ रहे हैं तो अब हम इसका क्या करने वाले हैं, डेंसिटी निकालने वाले हैं। किसका, नाभिक का डेंसिटी निकालेंगे, परमाणु का नहीं, मतलब या आप कहिए पदार्थ का, तत्व का नहीं, हम लोग नाभिक का डेंसिटी निकालेंगे। नाभिक में देखेंगे कि कितना द्रव्यमान कितने आयतन में उपस्थित रहता है या कितने आयतन में कितना द्रव्यमान उपस्थित रहता है, तो उसका डेंसिटी निकालेंगे। आप अभी जब देखिएगा हम लोग निकालेंगे तो बहुत मतलब बहुत डेंस वो चीज़ आती है, प्राप्त होता है। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं। मान लेते हैं सबसे पहले हम ना कि एक न्यूक्लियन, जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर जो द्रव्यमान संख्या होती है वो न्यूक्लियन होता है। न्यूक्लियन का मतलब ये हुआ न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की कुल संख्या का योग। तो हम मान लेते हैं एक न्यूक्लियन का जो एवरेज मास है, औसत द्रव्यमान है, वो स्मॉल यम है। और मान लेते हैं कोई जो हमारे पास एटम है उसका जो एटॉमिक मास है वो हम मान लेते हैं ए है। तो अगर हम कहें कि टोटल न्यूक्लियर का टोटल उस द्रव्यमान उस एटम का क्या हो जाए, उस द्रव्यमान मतलब उस परमाणु का टोटल द्रव्यमान क्या हो जाएगा, वो हम कह देंगे स्मॉल यम और गुणे कैपिटल ए। कैसे, एक, एक न्यूक्लियन का, एक न्यूक्लियन का औसत द्रव्यमान हमने स्मॉल यम कहा है, और हमने कहा कि किसी परमाणु में जो द्रव्यमान संख्या होती है वो न्यूक्लियनों की संख्या होती है, टोटल न्यूक्लियन ए हो गया। तो इसमें हम अगर स्मॉल यम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, कैपिटल एम मिल जाएगा, अर्थात उस न्यूक्लियस का टोटल मास मिल जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ अपने पास हो गई। अब हम और क्या करते हैं, हमें निकालना है घनत्व यानी डेंसिटी। और डेंसिटी निकालने के लिए आपको पता है घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन होता है। तो आयतन हमने लास्ट टाइम में अभी कैलकुलेट किया है, यहाँ पे आप देखिए ये चीज़ होती है, कहाँ से ये हम लिखेंगे, चलो लिख लेते हैं पूरा। तो यम, यम की जगह पे हम पूरा ये रख देंगे यम ए, और बटा में इसकी जगह पे चार बटा तीन पाई और आर, आर क्यूब, ठीक। अब आर क्यूब की जगह पे आपको पता है हम लिख सकते हैं, अगर यहाँ पर क्यूब कर देंगे तो ये अपने पास हो जाएगा कितना, are not, cube कर दो दोनों पक्षों का, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा यम ए तो ऐसे ही रहेगा, और ये आपका चार बटा तीन हो जाएगा, और ये पाई हो जाएगा, और इसकी जगह पे हो जाएगा आर क्यूब की जगह पे are not cube A.
ऐसे हो जाएगा ना, क्यू पे हो जाएगा, क्योंकि ये कहाँ से मैंने यूज किया, क्योंकि आर बराबर है are not a के पावर वन बाई थ्री, ठीक। तो यहाँ से ए हम लोग काट देते हैं तो हम देखते हैं ये ऊपर ले जाओ जो कुछ है थ्री बट थ्री एम और बटा क्या हो जाएगा four pi R naught cube, ठीक है। तो इस तरह से हमको जो डेंसिटी मिलती है, घनत्व मिलता है नाभिक का, वो हमें मिल जाता है थ्री एम और बटा four pi R naught cube, ये वैल्यू हमको मिल जा रही है। और ये वैल्यू दर्शा रहा है कि इसमें जो भी सारी चीज़ें हैं वो सब का सब क्या होता है, कांस्टेंट है, सब का सब क्या है, कांस्टेंट है। और अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो are not आ रहा है, are not आपको कितना मिला है, are not होता है एक दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस पंद्रह होता है। और एक, एक जो उसकी वैल्यू होती है, क्या नाम है, जैसे यम का जो औसत द्रव्यमान होगा one point six seven into ten power minus आपका हो जाता है सत्ताईस के जी, ठीक है, नियर अबाउट इतना होता है। तो हम लोग अगर इस वैल्यू को न्यूमेरिकली तौर पर पुट करके देखते हैं कि कितना न्यूमेरिकल वैल्यू डेंसिटी की आती है, तो three into one point six seven into ten power minus twenty seven और divide by four pi means four into three point one four into R naught मतलब one point two into ten power minus fifteen और इसका क्यूब, ठीक है। तो इस तरह से हमको वैल्यू जो मिलेगी, अगर हम खाली आ, पावर को ही कैलकुलेट करें, पावर को ही कैलकुलेट करते हैं और सबको छोड़ देते हैं, तो नियर अबाउट ये सत्ताईस हो रहा है, यहाँ पे पावर में दस के पावर माइनस सत्ताईस ऊपर हो रहा है, और ये पंद्रह तिया पैंतालीस, दस के पावर माइनस पैंतालीस हो रहा है। पैंतालीस जब ऊपर जाएगा तो फाइनली हम कह सकते हैं कि हमको मिलेगा दस के पावर पैंतालीस, तीन तीस हो जाएगा, और ये घटा लेते हैं पैंतालीस में से सत्ताईस, तो पंद्रह में से सात गया आठ हो जाएगा, और यहाँ बचा तीन में से दो गया एक, ठीक। यानी दस के पावर माइनस हमको मिल रहा है, सॉरी प्लस अट्ठारह हमको मिल रहा है, ठीक, दस के पावर हमें अट्ठारह मिल रहा है। ये क्या, ये है डेंसिटी किसकी, न्यूक्लियस की डेंसिटी। अब आप इसको दस के पावर अट्ठारह को इतना आसान मत समझिए, ये बहुत बड़ी चीज़ हो गई। आप जानते हो जो पानी होता है, पानी का जो डेंसिटी होता है दस के पावर तीन के जी पर मीटर क्यूब होता है, ठीक। ये इतना कम डेंसिटी होता है, देखिए दस के पावर तीन और कहाँ दस के पावर अट्ठारह, यानी जो पानी है, पानी के अणु जितने पास पास हैं उसकी मुझे लगता है अगर इसी की तुलना की जाए तो दस के पावर पंद्रह उसकी पानी के अणु जितने पास पास होते हैं, या आप समझिए एक मीटर में, एक मीटर क्यूब में जितने आ, आ, पानी के अणु होते हैं, उससे आप समझ सकते हैं कि उससे दस के पावर पंद्रह गुना ज़्यादा एक मीटर क्यूब में आपके क्या हो जाएंगे, आ, इसके पार्टिकल होंगे न्यूक्लियस के, समझ रहे हो ना। तो यानी डेंसिटी बहुत ज़बरदस्त होती है, ठीक। अब अगले पॉइंट की बात करें हम परमाणु द्रव्यमान मात्रक की, तो परमाणु द्रव्यमान मात्रक क्या होता है इसको भी आप समझ लीजिए। जैसे होता है हमारे पास ना कार्बन बारह होता है, तो कार्बन बारह जो है, कार्बन बारह का जो द्रव्यमान होता है वो बारह, मतलब माना जाता है कि बारह ग्राम होता है, ठीक है, बारह ग्राम होता है। कार्बन बारह का द्रव्यमान बारह ग्राम माना जाता है, ठीक। तो यानी कार्बन बारह के बारहवें भाग को, जैसे क्या है ना, जैसे हम लोग तौलते वोलते हैं सब चीज़ें किलोग्राम में तौलते हैं, तो किलोग्राम क्या होता है, एक बड़ा यूनिट होता है। लेकिन हम लोग इसको जो है जब हम न्यूक्लियर मास की या इन सब चीज़ों की बात करेंगे, परमाणु का द्रव्यमान वगैरह देखेंगे, तो वहाँ हम किलोग्राम में व्यक्त करें वो बहुत मूर्खता होगी, क्योंकि बहुत बड़ी चीज़ हो जाए, बहुत छोटी चीज़ होती है ना, उसको किलोग्राम में व्यक्त करने के लिए मुझे ऐसे ही बोलना पड़ेगा, दस के पावर माइनस सत्ताईस के जी, इकतीस के जी, है ना, ऐसे बड़ी बड़ी चीज़ें, मतलब पावर बहुत छोटी राशि है, तो उसके लिए क्या करते हैं, एक स्पेशल यूनिट का इस्तेमाल करते हैं ना, जिसको क्या कहते हैं, परमाणु द्रव्यमान मात्रक। बस यही चीज़ कहते ही हैं, परमाणु द्रव्यमान मात्रक कहते हैं। अंग्रेजी में कहते हैं mass, atomic mass per unit, ठीक है, क्या कहते हैं, atomic, atomic mass per unit, ठीक है ना। शॉर्टकट में ऐसे लिख देते हैं इसको, ए एम यू कहते हैं, ए एम यू, या खाली यू भी कह दिया जाता है। आप देखोगे तमाम उसमें खाली यू कहा जाएगा। तो इसका मतलब क्या होता है कि कार्बन बारह के एक यू, इसी को कहते हैं, मतलब कार्बन बारह के बारहवें भाग को एक यू कहते हैं। क्या कहते हैं, जैसे कोई पूछ लिया कि बताइए एक यू क्या है या एक एटॉमिक मास पर यूनिट क्या है, एक एम यू क्या है, तो आप क्या बताओगे, आप बताओगे कि एक एम यू जो होता है वो कार्बन बारह के बारहवें भाग के बराबर होता है। मतलब कार्बन बारह ले लो, जितना उसका वजन हो उसको बारह टुकड़ों में बांट दो, बारह जगहों पर बांट दो, उसमें से एक भाग ले लीजिए, उसी को क्या कहेंगे, एक एक यू या एक एम यू या एक एटॉमिक मास पर यूनिट कहेंगे, या एक परमाणु द्रव्यमान मात्रक भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखिए। वैसे आप एक यू बराबर प्रोटॉन के द्रव्यमान बराबर लगभग ले सकते हो। एक यू बराबर होता है one point six seven into ten power minus twenty seven K G, ठीक है। या एक यू बराबर अगर ग्राम में चाहते हो तो one point six seven into ten power minus twenty four gram हो जाएगा, ठीक। तो इस तरह से ये इसमें चीज़ें होती हैं। एक यू का मतलब यही हो गया, एक यू मतलब प्रोटॉन का द्रव्यमान, एक यू बराबर क्या होता है, प्रोटॉन का द्रव्यमान, और एक यू बराबर प्रोटॉन का द्रव्यमान। इसी तरह से आपका हो जाएगा। चाहे जहां आप चाहो तो यू, यू में अगर आपको दिया है तो उसको आप के जी में बदल सकते हो मल्टीप्लाई करके। जैसे कहीं पर मान लीजिए आपको दिया है कि बीस यू है किसी का द्रव्यमान, बीस यू है ना, और बीस यू का मतलब क्या हो जाएगा, बीस गुणे एक दशमलव छः सात गुणे दस के पावर माइनस चौबीस ग्राम, ठीक है।